Hello everyone, good morning, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं Rakhee Panwar और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक फेस पैक लेके आई हूं जो मैंने गेंदे के फूल से बनाया है। गेंदे का फूल बहुत आसानी से आपको मिल जाता है और यहाँ पर मैं एक फूल से फेस पैक बनाऊंगी। गेंदे के फूल से फेस पैक बनाकर अगर आप अपनी स्किन पर लगाते हैं तो आपको बहुत सारे इससे बेनिफिट मिलते हैं। अगर आपके फेस पर मुहासे निकलते हैं या मुहासों के निशान हैं तो ये फेस पैक उनको बिल्कुल साफ कर देगा। अगर आपकी स्किन पर डार्क स्पॉट्स हैं या आंखों के नीचे डार्क सर्कल हैं तो उनको भी ये साफ कर देगा। और यहाँ पर मैंने एक फूल को तोड़ लिया है और अच्छे से वॉश करके मैं इसको ग्राइंड करूँगी। स्किन पर टैनिंग हो गई है तो उसको भी दूर करेगा और उम्र से पहले अगर एजिंग के साइन नजर आने लगे हैं तो उनको भी ये दूर करने में हेल्प करेगा। और यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच पानी डालकर इसको ग्राइंड करूंगी। यहाँ पर आप रोज वाटर का भी यूज कर सकते हैं। गेंदे के फूल का उपयोग क्रीम बनाने के लिए भी किया जाता है। गेंदे के फूल में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपकी त्वचा से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याओं को दूर करने में हेल्प करते हैं। और यहाँ पर मैंने गेंदे के फूल को पानी डालकर ग्राइंड कर लिया है और अभी मैं इसको स्ट्रेन करूंगी। अगर आप गेंदे के फूल से फेस पैक बनाकर अपनी स्किन पर वन वीक तक लगाते हैं तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाती है और सभी आपसे पूछेंगे कि आप अपनी स्किन पर क्या लगा रहे हो। गेंदे का फूल आपकी त्वचा को गहराई तक हील करने में मदद करेगा, उम्र से पहले आने वाले बुढ़ापे को रोकेगा और स्किन को हाइड्रेट करेगा, आंखों के नीचे आई हुई सूजन को कम करेगा। और यहाँ पर देखिए हमारा फेस पैक का बेस तैयार हो गया है और अभी हम फेस पैक रेडी करेंगे। यहाँ पर मैं एक चम्मच इसमें बेसन ऐड करूंगी। बेसन के फायदों के बारे में तो सबको पता है कि बेसन कितना अच्छा होता है, हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाने का काम करता है। और अब मैं इसमें आधा चम्मच चंदन पाउडर डाल दूंगी। चंदन पाउडर हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। चंदन पाउडर हमारी स्किन को चमकदार बनाता है, दाग धब्बों को दूर करता है। अगर डेली बेसिस पर अगर आप चंदन पाउडर अपनी स्किन पर लगाते हैं तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग नजर आने लगती है। और अब मैं इसमें एक चुटकी कस्तूरी हल्दी ऐड कर दूंगी। कस्तूरी हल्दी के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। कस्तूरी हल्दी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है हमारी स्किन के लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पर मैं फेस पैक को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और यहाँ पर हमारा जो फेस पैक है वो रेडी हो गया है और अब मैं इसको अप्लाई करूँगी। सबसे पहले मैं अपने फेस को क्लीन कर लूँगी और यहाँ पर आप रोज़ वाटर से क्लीन कर सकते हैं या टोनर से क्लीन कर सकते हैं। और ये फेस पैक बहुत ज़्यादा अच्छा फेस पैक है, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। जब आप इसको एक बार ट्राई करेंगे तो आप इसको बार बार ट्राई करेंगे। अगर आपके पास चंदन पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं और बाकी चीज़ों से आप फेस पैक बनाकर लगा सकते हैं, आपको उससे भी बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और बहुत सस्ता फेस पैक है, बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता है। एक दिन फेस पैक बना लें और दो दिन तक आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। आप उसको फ्रिज में रख दें और फिर नेक्स्ट डे भी उसको लगा सकते हैं। इसके रिजल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। और इसी तरह से मैं पूरे फेस पर इसको लगा लूँगी और लगाकर मैं पंद्रह मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी।
और यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके हैं, फेस पैक सूख चुका है और अब मैं इसको गीला करूँगी और मैं पाँच मिनट की मसाज करूँगी। जब भी आप कोई भी फेस पैक लगाएं तो मसाज ज़रूर करें। मसाज करने से हमारा जो फेस है एकदम से क्लीन नजर आने लगता है। अगर फेस पर डेड स्किन हो गई है या कालापन हो गया है तो मसाज करने से वो क्लीन हो जाता है। और वीक में कम से कम दो से तीन बार फेस पैक ज़रूर लगाना चाहिए। और यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं, मैंने अपने फेस पर अच्छे से मसाज कर ली है और अब मैं अपने फेस को वॉश कर लूँगी। और यहाँ पर देखिए मैंने अपना जो फेस है उसको वॉश कर लिया है और मेरा फेस एकदम से क्लीन नज़र आने लगा है। और जब आप इसको एक से दो बार अप्लाई करेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छे इससे रिजल्ट मिलेंगे। आपका फेस बहुत ज़्यादा क्लीन और ग्लोइंग नज़र आने लगेगा। आप इस फेस पैक को ट्राई करना और रिजल्ट मेरे साथ जरूर शेयर करना। अगर आपको मेरा फेस पैक अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।